सब्सक्राइब कीजिए paritosh technical channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम परितोष है और आप देख रहे हैं paritosh technical. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Xiaomi ने जो अपने तीन डिवाइस लॉन्च किए हैं, आज हम उसी के बारे में बात करेंगे, Redmi six, Redmi six Pro और Redmi six A के बारे में कि कैसा डिवाइस है और आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। एकदम जेन्युइन रिव्यू यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए। और यहाँ मैं आपको सच में बताने वाला हूँ कि चाइना के अंदर में ये तीनों डिवाइस पहले ही लॉन्च हो चुका था और इंडिया में हमें वही पुराना डिवाइस एक नए पैकेट में पैक करके दिया जा रहा है। जी हाँ, तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले सबसे पहले डिवाइस की। तो सबसे पहले बात करते हैं Redmi six Pro के बारे में कि यहाँ हमें क्या क्या देखने को मिलता है। Xiaomi ने तीन डिवाइस लॉन्च किए इंडिया में और सबसे पहले मैं रिव्यू करूंगा यहाँ पे Redmi six Pro के बारे में और आपको बताऊंगा कि ये डिवाइस आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो बात करते हैं यहाँ पर इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में कि यहाँ हमें क्या क्या देखने को मिलता है। अगर डिस्प्ले की बात करें यहाँ पे तो फाइव पॉइंट एट फोर का हमें एक नॉच डिस्प्ले देखने को मिलता है विथ नाइनटीन is to nine का एस्पेक्ट रेशियो। कैमरे की बात करें तो ट्वेल्व प्लस फाइव की हमें बैक कैमरा देखने को मिलती है यहाँ पर with L E D flash. Selfie की बात करें तो पांच मेगापिक्सल की आपको यहाँ पे सेल्फी देखने को मिलती है with depth sensor. M I U I eight पर अभी ये रन करेगा, लेकिन कुछ अपडेट्स के बाद M I U I nine आपको मिल जाएगा और हो सकता है कि M I U I nine ten भी आपको यहाँ जल्दी मिल जाए। मेमोरी की बात करें तो ये दो वेरिएंट पे लॉन्च हुआ है, तीन जी बी, बत्तीस जी बी, चार जी बी और चौंसठ जी बी, जो कि माइक्रो एस डी कार्ड की मदद से दो सौ छप्पन जी बी तक आप यहाँ मेमोरी को इंक्रीज कर सकते हैं। ओ एस की बात करें तो eight point one Oreo out of the box देखने को मिलेगा, जो कि आने वाले समय में एंड्रॉइड नाइन पर ही हमें अपडेट्स मिल जाएगा। अगर चिपसेट की बात करें तो यहाँ पर स्नैपड्रैगन का सिक्स ट्वेंटी फाइव का चिपसेट हमें देखने को मिलता है। बैटरी की अगर बात करें तो चार हज़ार एम एच की बैटरी हमें यहाँ देखने को मिलती है। सेंसर की बात करें तो यहाँ आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, आर्टिफिशियल फेस अनलॉक तो मिलेगा ही और स्मार्ट अनलॉक भी मिलता है। और सिम स्लॉट की बात करें, दो सिम और एक माइक्रो एस डी कार्ड आप यहाँ लगा सकते हैं, जो कि दोनों सिम ही फोर जी वोल्टी सपोर्ट करता है। अब आती है प्राइस की बात। दोस्तों, जो पहला वेरिएंट है तीन जी बत्तीस जी बी, उसकी प्राइस रखी गई है दस हजार नौ सौ निन्यानवे Redmi six Pro का। यार मुझे समझ में नहीं आता कि Xiaomi क्या कर रहा है और इतने ज़्यादा प्राइस आप रखे हैं तीन जी बी बत्तीस जी बी के लिए। तो मैं आपको बोलूँगा कि ये वाला जो वेरिएंट है आप मत लीजिए, आप स्किप कर दीजिए। मार्केट्स के अंदर में और भी नए डिवाइस आने वाले हैं। अगर आपको लेना ही है तो आप Realme to ले सकते हैं, जो कि दस हजार नौ सौ निन्यानवे ग्यारह हजार में एक बहुत ही अच्छा डिवाइस आपको देखने को मिलता है। और दूसरे वेरिएंट की बात करें चार जी बी चौंसठ जी बी की, तो दोस्तों बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपीज रखी गई है। बताइए, Redmi six Pro और फोर जी बी सिक्सटी four की बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे प्राइस। तो दोस्तों मैं आपको बोलूँगा कि इस डिवाइस को आप मत लेना, एकदम स्किप कर देना और वेट करो, क्योंकि कुछ और नए डिवाइस लॉन्च होने वाले हैं। अपने पैसे वेस्ट मत करो Redmi six Pro पे। तो अब बात करते हैं यहाँ पर Redmi के सिक्स की कि यहाँ पर हमें क्या क्या देखने को मिलता है, कैसा डिवाइस है, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो बात करेंगे इसके पूरे फुल स्पेसिफिकेशन के बारे में। अगर डिस्प्ले की बात करें तो फाइव पॉइंट फोर फाइव का हमें I P S L C D display देखने को यहाँ पे मिलता है विथ एटीन is to nine का एस्पेक्ट रेशियो। कैमरे की अगर बात करें तो ट्वेल्व प्लस फाइव मेगापिक्सल की हमें डुअल कैमरा देखने को मिलती है बैक में। और सेल्फी की बात करें तो फाइव मेगापिक्सल हमें सेल्फी देखने को मिलता है Redmi six में। मेमोरी की बात करें तो दो वेरिएंट में ये लॉन्च हुआ है, तीन जी बी बत्तीस जी बी, तीन जी बी और चौंसठ जी बी। और यहाँ पर आप माइक्रो एस डी कार्ड की मदद से दो सौ छप्पन जी बी तक मेमोरी को इंक्रीज कर सकते हैं। और ओ एस की बात करें तो एट पॉइंट वन ओरियो हमें आउट ऑफ the box यहाँ पे देखने को मिलेगा और हो सकता है कि एंड्रॉयड नाइन पर भी जल्दी अपडेट्स मिल जाए। चिपसेट की बात करें तो दोस्तों मैं बहुत ही ज़्यादा निराश हूँ। यहाँ पर आपको हीलियो मीडियाटेक का P twenty two M T six seven six two देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही पुराना चिपसेट आप बोल सकते हैं। बैटरी की बात करें तो तीन हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है Redmi six में। और प्राइस दोस्तों, प्राइस मैटर करता है Xiaomi का, जो कि उसने रखा है। यहाँ पर आप तीन जी बी बत्तीस जी बी वेरिएंट की अगर बात करें तो सेवन ट्रिपल नाइन यहाँ प्राइस रखी गई है। और तीन जी बी और चौंसठ जी बी की बात करें तो नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीज़ यहाँ पर प्राइस रखी गई है। जो मैं आपको फिर कहता हूँ कि ये डिवाइस मत लीजिएगा, स्किप कर दीजिएगा। यहाँ आपको नया कुछ देखने को नहीं मिलता है Xiaomi के Redmi six में। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें यहाँ पर Redmi six A के बारे में तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता है। जो पिछले दोनों डिवाइस के बारे में मैंने आपको बताया है, यहाँ पर भी आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता, लेकिन ये एक एवरेज डिवाइस है, एक मिड रेंज का डिवाइस है, आप इसको ले सकते हैं। तो जानते हैं कि Redmi six A में हमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं। अगर डिस्प्ले की बात करें तो five point four five inch का हमें यहाँ डिस्प्ले देखने को मिलता है with eighteen is to nine aspect ratio. कैमरे की बात करें तो तेरह मेगापिक्सल का आपको सिंगल कैमरा मिलता है बैक में विथ एल ई डी फ्लैश। और सेल्फी की बात करें तो फाइव मेगापिक्सल की सेल्फी आपको यहाँ देखने को मिलती है। दोस्तों ये दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ है। अगर इसके मेमोरी की बात करें तो दो जी बी, सोलह जी बी, तीन जी बी, बत्तीस जी बी यहाँ पर ये लॉन्च हुआ है दो वेरिएंट में, जो कि माइक्रो एस डी कार्ड की मदद से आप दो सौ छप्पन जी बी तक मेमोरी को इंक्रीज कर सकते हैं। ये दोस्तों M I U I nine point six पे अभी रन कर रहा है, जो कि आने वाले टाइम में M I U I ten आपको अपडेट्स मिलेगा। ओ एस की बात करें तो eight point one Oreo out of the box मिलता है, जो कि आने वाले समय में एंड्रॉयड पाई इसमें देखने को मिल सकता है। चिपसेट की बात करें तो मीडियाटेक का यहाँ पर Helio A twenty two use किया गया है, जो कि इस डिवाइस के हिसाब से देखा जाए तो एक ठीक ठाक चिपसेट है। बैटरी की बात करें तो तीन हज़ार एम एच की बैटरी हमें यहाँ देखने को मिलती है Redmi के सिक्स ए में। और दोस्तों यहाँ आप दो सिम और एक माइक्रो एस डी कार्ड लगा सकते हैं। जी हाँ, और प्राइस की बात करें तो दो जी बी सोलह जी बी यहाँ आपको फाइव ट्रिपल नाइन में मिलता है। और दूसरे वेरिएंट की बात करें तो दो जी बी और बत्तीस जी बी आपको सिक्स ट्रिपल नाइन में देखने को मिलता है। पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे और छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे में दो वेरिएंट आपको Redmi six A के यहाँ देखने को मिलते हैं। लेकिन ये ले सकते हो Redmi six A का इसलिए भाइयों क्योंकि यहाँ एक मिड रेंज में एक ठीक ठाक प्रोसेसर के साथ आपको ये मिल सकता है। तो मैं सिर्फ यही बोलूँगा कि Redmi six A आप यहाँ ले सकते हैं, जो कि उन्नीस सितंबर से बारह बजे आपको Amazon के ऊपर में मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो बस मैं यही बात कर रहा था यहाँ पर जो Xiaomi ने अपने तीन डिवाइस लॉन्च किए हैं। और अगर Redmi six Pro की बात करूं तो अगर आपको लेना है Redmi का मोबाइल Redmi six Pro तो आप जो है सो ग्यारह सितंबर को Amazon के ऊपर में बारह बजे से जा करके परचेज कर सकते हैं। और मैं यहाँ अगर Redmi six की बात करूँ तो ये भी आपको दस सितंबर को बारह बजे फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा। तो दस सितंबर को Redmi six आप यहाँ पर फ्लिपकार्ट पर बारह बजे दस सितंबर को ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों मेरा अब जेन्युइन रिव्यू है कि अगर मैं होता तो मैं ये तीनों डिवाइस ही नहीं लेता। क्योंकि तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो मिलते रहे। प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दें और एक लाइक जरूर कर दें। जी हाँ, मैं परितोष नथानी साइनिंग ऑफ।